Assalamualaikum students, how are you? Hope so you all will be fine. Okay, today our topic is हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। पेज नंबर है नाइन और बुक है आपकी फ़रोग उर्दू। आज हम इस सबक की मश्क करेंगे। First of all you write गाफ काफ and mention the date. Let's see. सवाल नंबर एक है हमारे पास, सवालात के मुख्तसर जवाब दें। पहला सवाल है, हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम मुबारक क्या है? इस इस सवाल का जवाब हम यहाँ बुक पे ही राइट करेंगे। तो इसका जवाब है हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अब हज़रत कैसे राइट करेंगे हम? Let's see. सबसे पहले हे की छोटी शक्ल, ज़्वाद की छोटी शक्ल, साथ रे, ते साकिन, ज़्वाद का नुक्ता, हज़रत, और थोड़ा सा गैप देके हम राइट करेंगे। मीम, हे, मीम, दाल, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इसी तरह हमारे पास दूसरा सवाल क्या है? सच बोलने की वजह से सब लोग आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को क्या कहते हैं? इसका जवाब भी हम यहाँ पर राइट करेंगे। तो सच बोलने की वजह से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सब क्या कहते थे? सादिक। क्या इसका जवाब आएगा? सादिक। स्वाद का फेस, अलिफ, स्वाद अलिफ सा, दाल, काफ। स्वाद अलिफ सा, दाल काफ दिक, सादिक। इसी तरह हमारे पास सवाल नंबर तीन है, दुनिया में इखलाक का सबसे अच्छा नमूना कौन है? इसका भी जवाब यहाँ राइट करेंगे और इसका क्या जवाब होगा? इसका जवाब भी हज़रत मोहम्मद। तो हज़रत कैसे राइट करेंगे? सबसे पहले हे की छोटी शक्ल, फिर ज़ुआद की छोटी शक्ल और उसी के साथ हम रे, ज़ुआद के ऊपर नुक्ता, ते साकिन, हज़रत और थोड़े से गैप से मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इसी तरह हमारे पास सवाल नंबर चार है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ज़्यादा प्यार किन से था? इसका जवाब हो बच्चों से। अब बच्चों कैसे राइट करेंगे हम? बे की छोटी शक्ल, फिर चे की छोटी शक्ल, फिर वाओ, बे का नुक्ता, चे के नुक्ते, नून गुन्ना, बेचे बच्चे बच्चों, नून गुन्ना बच्चों।
उसके बाद से थोड़ा सा गैप दे के हम राइट करेंगे। सीन बड़ी ए से, बच्चों से। इसके बाद हमारे पास सवाल नंबर दो है। हर लफ्ज़ के साथ इसकी जमा लिखे, एक मिसाल दे दी गई है। अब आपको वाहिद लफ्ज़ दिए गए हैं, हमने उसके आगे जमा राइट करने हैं, जैसे कि रास्ता, रस्ते। इसी तरह हौसला, हो हेवा हो स्वाद लाम बड़िए ले, हौसले। सच्चा, सच्चे, सीन चे बड़िए चे, सच्चे। सीन चे सच, चे बड़िए चे, सच्चे। इसी तरह बच्चा, बेचे बच्चे बड़िए चे, बच्चे। हौसला, हौसले, सच्चा, सच्चे, बच्चा, बच्चे। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास सवाल नंबर तीन, खाली जगह पुर करें। अब आपके पास खाली जगह दी गई हैं, उसके जवाब आपने ब्लैंक्स में राइट करने हैं। पहली हमारे पास खाली जगह क्या है? अब दुनिया में कोई और नबी नहीं डैश गा, यानी आएगा। अब दुनिया में और कोई नबी नहीं आएगा। सेकंड है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बच्चों से बहुत डैश करते थे। डैश में हमने क्या राइट किया है? प्यार, क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बच्चों से बहुत प्यार करते थे। थर्ड ब्लैंक है हमारे पास, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भूखों को डैश खिलाते थे। भूखों को क्या खिलाते थे? खाना। सो वी राइट here खाना। फोर्थ ब्लैंक है हमारे पास, चौथी खाली जगह, सफाई आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बहुत डैश थी, पसंद थी। पे सीन नून दाल, पसंद। हम यहाँ पे और सीन जो है वो थोड़ा सा लाइन से उठा के राइट करेंगे, जैसे मैंने राइट किया है। इसके अलावा हमारे पास सवाल नंबर चार है और सवाल नंबर पाँच है, जिसे हम स्किप कर देंगे। मैंने यहाँ क्रॉस का निशान लगाए हैं, इट मीन्स कि हमने ये वाले सवाल स्किप करने हैं, हम इन सवालों को नहीं करेंगे। Okay students, hope so you understand this topic. अल्लाह हाफिज़।